Hello students, Harda degree college Harda के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। हम लोग python pandas की इम्पॉर्टेंट टॉपिक्स की वीडियो सीरीज देख रहे हैं जो class twelfth के लिए है। आज के इस वीडियो में हम लोग जो हमने सीरीज ऑब्जेक्ट पढ़ा उसका डिफरेंस देखेंगे आ, कुछ अदर जो हमारी डेटा स्ट्रक्चर्स हैं उनके साथ। हम देखेंगे सीरीज का ऑब्जेक्ट का डिफरेंशिएशन List के साथ, Dictionary के साथ और Numpy Array के साथ। ठीक है, तो आइए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला हम लोग जो डिफरेंशिएशन देखेंगे वो सीरीज ऑब्जेक्ट और एक List के बीच में देखेंगे। मतलब यदि हमारे पास कोई सीरीज है और List है तो इनके बीच में क्या डिफरेंसेस है या कुछ सिमिलरिटीज भी हो सकती है, तो कुछ पॉइंट्स को हम कवर करते हैं। तो सीरीज की बात करें तो सीरीज क्या होती है, एक सीरीज के अंदर हमारे होमोजीनियस एलिमेंट्स होते हैं और List में हेट्रोजीनियस एलिमेंट्स होते हैं। इसका मतलब क्या हुआ कि हमारी जो सीरीज है उसमें जितने भी एलिमेंट्स होंगे वो सेम डेटा टाइप के होंगे, और जो हमारी List है उसमें मिक्स भी हो सकता है। इसका मतलब क्या हुआ कि यदि मेरे पास कोई सीरीज़ है तो सीरीज़ में जैसे मैंने दिया टेन, ट्वेंटी, थर्टी, तो ये सभी क्या है, सेम टाइप के हैं, और List में क्या हो सकता है, डिफरेंट टाइप के भी हो सकते हैं। जैसे ये मेरे पास एक List है, इसमें इंटीजर भी है, फ्लोट भी है, एक अल्फ़ाबेट भी है, है ना। लेकिन जो सीरीज़ होती है उसमें होमोजीनियस एलिमेंट्स होते हैं। होमोजीनियस एलिमेंट्स का मतलब ये है कि उनका डेटा टाइप सेम होना चाहिए। अगला पॉइंट है कि जो इंडेक्स है वो डुप्लीकेट हो सकते हैं सीरीज में, और List में क्या होता है, List में indexes can not be duplicate. इसका मतलब क्या हुआ, जैसा अभी हमने पिछले कुछ वीडियोस में देखा था, सीरीज में जब हम पढ़ रहे थे तो हमने देखा था कि उसमें इंडेक्स जो है वो हमारे डुप्लीकेट हो सकते हैं, क्योंकि इसमें हम एक्सप्लिसिटली अपनी तरफ से इंडेक्स प्रोवाइड करते हैं। तो हो सकता है कि इसका इंडेक्स ए है तो इसका भी इंडेक्स हो, ए हो सकता है। लेकिन यहाँ पे जो हमारी जो List है उसमें इंडेक्सिंग कहाँ से शुरू होती है, उसमें इंडेक्सिंग शुरू होती है ज़ीरो से, ठीक है, और इसमें हम चेंज नहीं कर सकते, इसमें ज़ीरो वन टू थ्री से ही इंडेक्स शुरू होगा। ठीक है, वही चीज़ है हमारे नेक्स्ट पॉइंट में। नेक्स्ट पॉइंट में हम बात कर रहे हैं कि यहाँ पे क्या हो सकता है, न्यूमेरिकल इंडाइसेस और लेबल्स हो सकते हैं। जैसे आप यहाँ देख रहे हैं, जो हम अल्फ़ाबेट्स का स्ट्रिंग्स का यूज़ करेंगे तो हम उनको लेबल बोलेंगे। तो ये देखिए ए ए बी क्या है, अल्फ़ाबेट्स या लेबल्स है।
न्यूमेरिकल इंडाइसेस भी हो सकते हैं, या हो सकता है कि इसका इंडेक्स मेरे को देना है फाइव, इसका इंडेक्स देना है सिक्स, इसका इंडेक्स देना है सेवन। मतलब कि जो आ, हमारे इंडाइसेस हैं वो न्यूमेरिकल भी हो सकते हैं और लेबल्स भी हो सकते हैं, लेकिन यहाँ पे क्या होता है, केवल और केवल न्यूमेरिक इंडाइसेस ही होते हैं, और वो भी हम नहीं दे सकते। मतलब अगला पॉइंट हमारा कि एक्सप्लिसिट इंडेक्सिंग नहीं होती, मतलब हम ऑटोमेटिक वहाँ पे इंडेक्स क्या होंगे, जीरो वन टू थ्री होंगे, और यहाँ पे एक्सप्लिसिट इंडेक्सिंग होती है। इसका मतलब कि हम अपनी तरफ से इंडेक्स बता सकते हैं, नहीं बताएंगे तो जीरो वन टू थ्री रहेगा, और अगर हम चाहें तो अपने हिसाब से बता सकते हैं। और जो सीरीज ऑब्जेक्ट होता है वो क्या होता है, वन डायमेंशनल डेटा स्ट्रक्चर होता है, है ना। सीरीज जो है वो वन डायमेंशनल होता है, और जो हमारा List है वो वन डायमेंशनल भी हो सकता है as well as multi dimensional भी हो सकता है। यदि हम नेस्टेड List की बात करें, एक List के अंदर यदि एक से ज़्यादा List आती है, आ, जैसे मैं आपको बताता हूँ, ये मैंने क्या किया है यहाँ पर, सपोज करिए एक List बनाई एल नाम से, आ, इसमें वन है, टू है, और फिर एक और List आ गई, ठीक है। तो ये कहलाएगी हमारी, हमारी मल्टी डायमेंशनल List हो जाएगी, ठीक है। मल्टी डायमेंशनल List का एग्जांपल होगी। तो जो List है वो हमारी वन डायमेंशनल भी हो सकती है और मल्टी डायमेंशनल भी हो सकती है। तो ये पहला डिफरेंशिएशन था हमारा सीरीज और सीरीज ऑब्जेक्ट और List के बीच में। अगला हम देखेंगे डिफरेंशिएशन और सीरीज ऑब्जेक्ट और Dictionary के बीच में। हालांकि इसको मैं डिफरेंशिएशन नहीं बोल सकता क्योंकि यहाँ पे बहुत सारे कॉमन पॉइंट्स होते हैं। एक प्रकार से सीरीज ऑब्जेक्ट देखा जाए तो कहीं ना कहीं Dictionary से ही रिलेटेड है। जैसे हमने Dictionary पढ़ा है, आप लोगों ने Dictionary पढ़ा है, और अगर Dictionary नहीं पढ़ा है तो हमारे इस यूट्यूब चैनल पर python की एक अलग से प्लेलिस्ट है, तो उसमें जाके आप Dictionary पढ़ सकते हैं। Dictionary में क्या होता है, Dictionary जो होता है वो की और वैल्यू का पेयर होता है, ठीक है। आ, हम एक Dictionary बनाते हैं, जैसे सपोज करिए मैंने एक Dictionary बनाई, स्टूडेंट नाम की एक Dictionary बनाई, और उसमें मैं क्या कर रहा हूँ, एक की दे रहा हूँ वन, उसके मार्क्स दे रहा हूँ फोर्टी, एक की दिया मैंने टू, उसके मार्क्स दिया मैंने फिफ्टी। मतलब मैं क्या कर रहा हूँ, यहाँ पे कुछ बच्चों के मार्क्स स्टोर कर रहा हूँ, ठीक है। वन टू करके ये सब क्या है, ये मेरी कीज़ होंगी और उन कीज़ से रिलेटेड कोई ना कोई वैल्यू होंगी। इसी चीज़ को अगर मेरे को सीरीज़ के रूप में बनाना है तो सीरीज़ किस तरह से बनेगी मेरी, फोर्टी और फिफ्टी क्या हो जाएगा, मेरा डेटा हो जाएगा, और वन और टू क्या हो जाएगा, उसका इंडेक्स हो जाएगा। तो देखें तो हम कहीं ना कहीं ये दोनों क्या है, सिमिलर है, है ना।
मतलब जैसे हमारी Dictionary में की और वैल्यू का पेयर होता है, यहाँ पे किसका पेयर होता है, इंडेक्स का और डेटा का। ये जो बाहर इंडेक्स है वो डेटा है, सॉरी जो बाहर इंडेक्स है वो क्या है, Dictionary के की के समान है, और जो अंदर डेटा है वो क्या है, आ, हमारी Dictionary की वैल्यू के समान है। मतलब कहीं ना कहीं हम बात कर सकते हैं कि जो इंडेक्स होता है series का वो की की Dictionary की की के समान होता है, और जो डेटा होता है वो कहीं ना कहीं Dictionary के वैल्यू के समान, वैल्यू के बराबर होता है। ठीक है, क्लियर है। अगले पॉइंट की बात करते हैं। अगला पॉइंट ये है कि जो हमारी series ऑब्जेक्ट होता है उसमें जो इंडाइसेस होते हैं वो न्यूमेरिक और लेबल्स हो सकते हैं। अभी पिछले डिफ्रेंसिएशन में हमने बात करी थी। यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे जो कीज होते हैं वो आप रख तो कुछ भी सकते हो, है ना, मतलब कि आप न्यूमेरिक भी रख सकते हो, लेबल्स भी रख सकते हो, बट वो क्या होता है, इम्यूटेबल होते हैं। इम्यूटेबल का मतलब ये हो गया, एक बार आपने अब बना दिया तो आप उसको चेंज नहीं कर सकते की को, है ना। आ, जैसे आ, मैं बात करूं, एक एग्जांपल देखते हैं जल्दी से। मैंने यहाँ पर एक series बनाई है, उसमें टेन और ट्वेंटी डेटा है और आ, उसका इंडेक्स है ए और बी। वही series में अगर मेरे को यहाँ पे बनाना है, इसको मैं नाम दे देता हूँ एस टी नाम से, तो वही मैं यहाँ पे एस टी नाम की Dictionary बनाता हूँ। तो Dictionary कैसे बनेगी, उसका जो की है वो हो जाएगा ए और उसकी जो वैल्यू है वो हो जाएगी टेन, और जो दूसरी की है बी उसकी वैल्यू हो जाएगी हमारी ट्वेंटी। ये उसी से रिलेटेड मैंने क्या कर रहा, एक Dictionary बना दी है, दोनों सेम है। लेकिन बनाने के बाद मैं क्या कर सकता हूँ, इसके इंडेक्स को चेंज कर सकता हूँ। हमने देखा था जब हम ऑपरेशंस पढ़ रहे थे तब हम इंडेक्स को चेंज कर सकते हैं, लेकिन इन ए और बी को मैं अब चेंज नहीं कर सकता। मैं चाहूँ तो इन series ऑब्जेक्ट में ए और बी को चेंज कर सकता हूँ, लेकिन Dictionary में जो की होती है उसको मैं चेंज नहीं कर सकता। ठीक है, अगले पॉइंट की बात करते हैं कि ये क्या होता है। ये वन डायमेंशनल हमारा डेटा स्ट्रक्चर होता है series, और जो हमारा Dictionary होता है वो वन डायमेंशनल भी होता है और मल्टी डायमेंशनल भी हो सकता है। यदि हम नेस्टेड Dictionary की बात कर रहे हैं, एक Dictionary के अंदर एक और Dictionary, जैसे भी हमने List की बात करी थी, तो फिर वो क्या हो सकता है, मल्टी डायमेंशनल भी हो सकता है। ठीक है, तो ये हमने देखा डिफरेंशिएशन series और Dictionary के बीच में। तीसरा डिफरेंशिएशन हम देखने वाले हैं एक series ऑब्जेक्ट के बीच में और एक Numpy array के बीच में। अब इसके लिए आपको थोड़ा सा Numpy पता होना चाहिए। अगर Numpy नहीं पता है तो आप अभी ये मान लीजिए एक अरे की तरह ही होता है, क्योंकि one D array one D NumPy array की जो बात कर रहे हैं हम लोग, तो कहीं ना कहीं आप इसको सिंपल अरे, जो अरे आपने पढ़ा होगा, अगर आपने कभी कोई दूसरी प्रोग्रामिंग लैंग्वेज देखी होगी तो वन डायमेंशनल अरे या मल्टी डायमेंशनल अरे, तो उसकी बात कर रहे हैं। वन डायमेंशनल में एक हमारा इस तरह से डेटा स्टोर होता है एक रो के फॉर्म में, मल्टी डायमेंशनल में हमारा जो डेटा होता है वो कहीं ना कहीं इस तरह से मैट्रिक्स के फॉर्म में स्टोर होता है। एक अगर आपने नहीं पढ़ा हो Numpy array तो ये फिगर ध्यान रखिएगा। अब हम डिफरेंशिएशन की बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं हम, पहला पॉइंट है होमोजीनियस एलिमेंट्स होते हैं इसके अंदर, और इसके सॉरी इसके अंदर भी क्या होते हैं, होमोजीनियस एलिमेंट्स होते हैं। इसका मतलब ये हुआ कि आपकी जो सीरीज है उसके अंदर आपने जो डेटा डाल दिया वो एक ही प्रकार का होना चाहिए, और Numpy array में भी आपने जो डेटा स्टोर किया वो एक ही प्रकार का होना चाहिए। मतलब कि वो सारे के सारे या तो इंटीजर नंबर हो या फ्लोट नंबर हो या स्ट्रिंग हो या अल्फ़ाबेट्स हो, मतलब मिक्स नहीं हो सकते, भले कितने ही हो लेकिन एक ही टाइप के होंगे। इसके बाद एक्सप्लिसिट इंडेक्सिंग होती है। एक्सप्लिसिट इंडेक्सिंग मतलब कि हम अपने तरफ से इंडेक्स दे सकते हैं सीरीज में, और नहीं देंगे तो बाय डिफॉल्ट वहाँ पे zero one two three index होता है। लेकिन यहाँ पर कोई एक्सप्लिसिट इंडेक्सिंग नहीं होती है, यहाँ पे ज़ीरो वन टू इंडेक्स ही होता है। यहाँ पे ज़ीरो वन टू अगर नहीं दोगे तो रहेगा, चाहो तो आप आपकी खुद की इंडेक्सिंग दे सकते हो, है ना। वही चीज़ है अगले पॉइंट में, न्यूमेरिक इंडेक्स हो सकते हैं और लेवल्स हो सकते हैं। मतलब कि आप चाहो तो ए बी सी डी करके लेवल्स दे सकते हो या कुछ और नंबर दे सकते हो जहां से स्टार्टिंग ऑफ फोर फाइव सिक्स से स्टार्टिंग करना है। हालांकि हम लोग बहुत बार अभी इसकी बात कर चुके हैं, है ना। इसमें क्या होता है, खाली न्यूमेरिक इंडेक्स होता है। अगले पॉइंट की बात करें वेक्टर ऑपरेशंस की, तो यदि मैं वेक्टर ऑपरेशन परफॉर्म करता हूं सीरीज के ऊपर तो क्या होगा। अभी हमने जब ऑपरेशंस पढ़े तब पढ़ा था हमने कि जो वेक्टर वेक्टर ऑपरेशंस हैं हम क्या कर सकते हैं, दो सीरीज पे अगर अप्लाई कर रहे हैं तो वो सेम साइज की भी हो सकती है, डिफरेंट साइज की भी हो सकती है। अभी आपने देखा था हमने पिछले कुछ कोई वीडियो में O B J one plus O B J two करके हमने दो सीरीज बनाई थी और उस पर देखा था दोनों के साइजेस डिफरेंट थे, तो जहां इंडेक्स मैच हो गए थे उनको तो उसने ऐड कर दिया था और जहां मैच नहीं होते वहां नैन एन ए एन हमको आउटपुट पे दिखा था। मतलब अगर आपका साइज, आपकी सीरीज का साइज सेम है या डिफरेंट है तो दोनों पे वेक्टर ऑपरेशन आप लगा सकते हो सीरीज में। लेकिन Numpy array में ऐसा नहीं है। Numpy array में अगर आपको वेक्टर ऑपरेशंस लगाना है तो आप केवल और केवल तब ही लगा पाओगे जब आपके दोनों अरेज को आप जिनको जोड़ रहे हो उनका साइज सेम है। एक लास्ट पॉइंट है कि जो सीरीज ऑब्जेक्ट होता है वो मोर मेमोरी लेता है। अब मोर मेमोरी क्यों लेता है वो आप वैसे ही समझ सकते हो, क्योंकि यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे हम डेटा तो स्टोर कर ही रहे हैं, डेटा के साथ साथ उन डेटा के लिए हम कहीं ना कहीं उसके इंडेक्स भी स्टोर कर रहे हैं। जैसे मैंने यहाँ पे डेटा बनाया फोर फाइव सिक्स सेवन, और डेटा के लिए क्या है, इक्विवेलेंट जितने डेटा होंगे उतने ही क्या होंगे, उनके इंडेक्स भी होंगे। क्योंकि क्या होता है यहाँ पे हम अपनी तरफ से अपने इंडेक्स दे सकते हैं। तो मैंने फोर फाइव सिक्स सेवन के इंडेक्स दिया टेन इलेवन ट्वेल्व थर्टीन, तो यहाँ तो मेमोरी में क्या होगा, एक प्रकार से डबल स्टोरेज होगा, जितने जितने डेटा उतने इंडेक्स, है ना। लेकिन यहाँ पे क्या होता है, यहाँ पे आपको इंडेक्स देने की ज़रूरत नहीं होती। बाय डिफ़ॉल्ट जो इंडेक्स होते हैं वो क्या होते हैं, जीरो वन टू से स्टार्ट होते हैं। तो यहाँ पे केवल और केवल डेटा ही स्टोर होता है। I hope आप लोगों को ये डिफ्रेंशिएशन समझ में आया होगा सीरीज ऑब्जेक्ट का आ, हमारी List के साथ, Dictionary के साथ और Numpy arrays के साथ। आ, यदि आपको कोई डाउट हो तो आप लोग कमेंट करके पूछें। अगले वीडियो में फिर से मिलेंगे। Thank you.